Welcome to class number 15। ये हमारे mixture and alligation के टॉपिक का सेकंड पार्ट है। तो पिछली क्लास में हमने देखा था mixture और alligation के मिक्स क्वेश्चंस को। आज जो हमारा मेन फोकस रहेगा वो रहेगा रिप्लेसमेंट के क्वेश्चंस को, कि हमने इतना जो है एक सॉल्यूशन है उसमें से इतना पार्ट निकाला और उसमें कुछ प्योर mixture हमने उसमें डाला, तो उसकी वजह से कॉन्सेंट्रेशन में किस तरह से चेंज आता है और उसे हम किस तरह से बेसिकली सॉल्व करेंगे, ये आज हमारा मेन फोकस रहेगा। तो शुरू करते हैं question number 1। Milk and water in a vessel are in ratio five is to two and in another vessel they are in ratio eight is to five. In what ratio they should be mixed to get milk and water in ratio nine is to four in resultant mixture. तो देखते ही आपको यहाँ पे समझ में आ रहा है, पहला जो हमारे पास रेशियो दिया है वो है फाइव इज टू टू, दूसरा रेशियो है हमारे पास एट इज टू फाइव। दोनों को जब हमने मिक्स किया तो रिजल्टेंट जो हमारा mixture है उसमें रेशियो कितना रहेगा नाइन इज टू फोर। तो हमें पता है कि ये जो हैं ये दोनों हमें मिलाने हैं ये सॉल्यूशंस को और हमें ये वाला रिजल्टेंट मिलेगा। तो क्लियरली जब हमें पता है कि हमें इनिशियल और फाइनल वैल्यू दी है तो बीच वाली वैल्यूज़ निकालने के लिए हम हमेशा alligation लगाते हैं। तो वही चीज़ हमें यहाँ पे निकालनी है, है ना, रेशो बताना है कि किस रेशो में उसे मिलाया गया होगा। तो हम क्विकली यहाँ पे लगाएंगे alligation. अब alligation लगाने के लिए हम क्या देखते हैं, दोनों में से छोटी वैल्यूज़ कौन सी है, जैसे 5 और 2 में से 2 है, 8 और 5 में से 5 है, 9 और 4 में से 4 है। तो मैं कोशिश करूंगा कि इस वाले पार्ट में 2 5 4 इस वाले पार्ट में मैं alligation लगाने की कोशिश करूंगा। अगर हम 5 8 9 में भी सकते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन छोटी वैल्यू से डील करना आसान रहता है, इसलिए हम ये वाला पार्ट चूज करेंगे। अब ये है मान लीजिए 2 और ये है 5, तो 2 हमारा ऊपर हो जाएगा कॉन्सेंट्रेशन किसका, वाटर का। हम वाटर के कॉन्सेंट्रेशन में काम कर रहे हैं, तो 2 डिवाइडेड बाय टोटल हो जाएगा 7। और यहाँ पे मैं लाइन बना दूँ alligation की, सेंटर में हमारी वैल्यू आएगी ये वाली 4 डिवाइडेड बाय 4 प्लस 9 13। ये रिजल्टेंट सॉल्यूशन में वाटर का कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगा। अब सेकंड वाला पार्ट है हमारा 5 डिवाइडेड बाय 5 प्लस 18, 5 प्लस 8 13। तो ये हमारी टोटल एक लाइन ऑफ alligation बन गई या scale of alligation बन गई। अब इसमें फ्रैक्शन है तो फ्रैक्शन हटाने के लिए हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर के एलसीएम से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो 7 और 13, 7 और 13 का एलसीएम होगा 91, तो हम पूरे नंबर को 91 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जो हमारी नई स्केल बन जाएगी उसे मैं पहले ड्रॉ कर देता हूँ।
अब इस वाले पार्ट को सेवन इंटू थर्टीन से मल्टीप्लाई करना है, तो थर्टीन इंटू टू ट्वेंटी सिक्स। यहाँ पे थर्टीन से नाइन्टी वन डिवाइड होकर सेवन बचेगा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट। यहाँ पर सेवन से मल्टीप्लाई करने का करना पड़ेगा तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। ये हमारी टोटल स्केल बन गई। अब हम यहाँ पे डिफरेंस देख लेते हैं, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी एट में गैप है टू का, तो टू हम यहाँ पर लिख देंगे, और ट्वेंटी एट से थर्टी फाइव ये गैप है हमारा सेवन का, तो सेवन हम यहाँ पर लिख देंगे। तो जो हमारा रेशो बनेगा वो होगा seven is to two, seven is to two, option number B हमारा आंसर हो जाएगा। तो सिंपली इस तरह का क्वेश्चन हम पिछली क्लास में भी कर चुके हैं, तो ये करने में अब आपको प्रॉब्लम फेस नहीं हुई होगी। Question number two, the ratio of land and water on a planet is one is to two and this ratio is two is to three in northern hemisphere. Find the ratio of land and water in the southern hemisphere. ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत लॉजिकल क्वेश्चन है। अगर इसके पीछे का लॉजिक आपको समझ में आ गया तो ये आपको आसान लगेगा, वरना ये क्वेश्चन आपको प्रॉब्लम दे सकता है। अब सबसे पहले हम इस प्लेनेट की बात कर लेते हैं। तो मान लीजिए मैं एक सर्कल बना देता हूँ जो कि डिनोट करेगा प्लेनेट को। यहाँ पर हम बना लेते हैं एक सर्कल। ये हुआ हमारा प्लेनेट। अब इसमें बात हो रही है सदर्न और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की, तो हम यहाँ पे एक सेंटर से लाइन ड्रॉ कर देते हैं जो कि दोनों को बराबर हिस्सों में बांटेगा। ये ऊपर वाला पार्ट हुआ हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, नीचे वाला पार्ट हुआ हमारा सदर्न हेमिस्फीयर। अब जो टोटल जमीन और पानी का रेशो है वो कितना है, one is to two, one is to two. ये जमीन और पानी का रेशो है पूरे प्लेनेट का। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये रेशो कितना है, टू इज टू थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं टोटल पार्ट की बात करूँ तो जमीन और पानी का पूरे प्लेनेट पे टोटल कितना हिस्सा है, तीन। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में टोटल कितना है, दो और तीन पाँच। तो सबसे पहले एक चीज़ तो हमें अच्छे से पता है कि पूरे प्लेनेट पे जो पानी और ज़मीन का हिस्सा होगा वो ज़्यादा होगा बजाय नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, रेशोज को मर्ज करते हैं। और दूसरी बात, एक चीज़ और, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में जो हिस्सा रहेगा वो बिल्कुल बराबर रहेगा। मतलब पानी और ज़मीन का जो हिस्सा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है कुल, उतना ही हिस्सा हमारा सदर्न हेमिस्फीयर में भी रहने वाला है, ठीक है। तो बस इसी दो लॉजिक का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि इन रेशोज को हम मर्ज करने की कोशिश करते हैं। फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं इस वाले रेशो को, थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे नीचे वाले रेशो को सबसे पहले, ठीक है। तो ये ऊपर वाला रेशो बन जाएगा हमारा five is to five is to ten, और नीचे वाला रेशो बन जाएगा हमारा थ्री टू ज़ा सिक्स इज टू नाइन।
ये हमारा रेशो बन गया। अब आप देखेंगे अगर अगर इनकी टोटल क्वांटिटीज़ की बात करूं तो टोटल क्वांटिटी यहाँ पर पंद्रह, टोटल क्वांटिटी यहाँ पर भी पंद्रह। लेकिन इस वाले रेशो में भी एक गड़बड़ है। क्या पूरे प्लेनेट का अगर पंद्रह टोटल क्वांटिटी है तो सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में तो पंद्रह नहीं रहेगा, है ना। तो टोटल हमारे प्लेनेट पर कितना होना चाहिए, जितना नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उतना ही हमारा सदर्न हेमिस्फीयर होना चाहिए, और दोनों का सम टोटल हमारा टोटल प्लेनेट प्लेनेट का हमारा आना चाहिए। तो इस रेशो में हम क्या करेंगे, जो हमारा टोटल वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, इसमें एक टू को और मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जो अब हमारा नया रेशो बन जाएगा वो होगा टेन, ये हमें देगा ट्वेंटी, नीचे हमारा एज इट इज रहेगा सिक्स और नाइन। अब अगर आप देखें तो यहाँ पर टोटल क्वांटिटी जो है वो हो जाएगी थर्टी, यहाँ पर टोटल क्वांटिटी है वो है फिफ्टीन। अब हमें पता है कि ज़मीन और पानी का जो मिला के जो हिस्सा है, अगर वो पूरे प्लेनेट पर तीस है और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पंद्रह है तो सदर्न हेमिस्फीयर में भी वो पंद्रह रहने वाला है। तो सिंपली अब हम इन दो रेशियोज को आपस से को माइनस कर देंगे। इन दो रेशियोज को जब हम माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा दस में से छः घटाएंगे तो चार, और बीस में से नौ घटाएंगे तो हमें मिलेगा ग्यारह। यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो सदर्न हेमिस्फीयर में जो रेशो रहेगा वो होगा फोर इज टू इलेवन, ठीक है। तो सिंपली दो लॉजिक हमें लगाने थे। पहला, जमीन और पानी का कुल हिस्सा पूरे प्लेनेट पर जितना रहेगा उसे हमें आधा आधा डिवाइड करना है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में। अब रेशोज हमें दो के दिए हुए थे तो उन दो रेशोज को मैनिपुलेट करके मैंने इस तरह से बनाया कि टोटल हिस्सा अगर मेरा तीस है पूरे प्लेनेट का तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का मेरा कितना हुआ पंद्रह, मतलब टोटल का आधा। और मुझे ये भी पता है कि टोटल का आधा जो रहेगा वही सदर्न हेमिस्फीयर में भी आने वाला है, इसलिए हम इन दो रेशोज को आपस में माइनस करके हमने पार्ट निकाला अपने सदर्न हेमिस्फीयर का। Question number three, a vessel contains milk and water in ratio eight is to three while another contains them in ratio five is to one. A thirty-five liter vessel is to be filled with them in such a way that it contains milk and water in ratio four is to one. What quantity of mixture should be picked from the first vessel? Again हमें यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है Alligation लगाना है, जैसा हमने पिछले क्वेश्चंस में अभी तक किया था। यहाँ पर हम लिख लेंगे एट इज टू थ्री, ये पहला रेशो, दूसरा रेशो फाइव इज टू वन, और जो रिजल्टेंट है वो आएगा हमारा फोर इज टू वन। ये हमारे टोटल इनिशियल रेशोज हैं, ये हमारा फाइनल रेशो है। अब हम यहाँ पर लगा देंगे Alligation. तो यहाँ से अगर हम उठाएं, पहले हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ये हो जाएगी हमारी लाइन ऑफ Alligation.
अब यहाँ पर हम क्या हिस्सा लें, चाहे तो हम इस वाले पार्ट में यानी मिल्क वाले पार्ट में भी काम कर सकते हैं या फिर वाटर वाले पार्ट में भी काम कर सकते हैं। क्लियरली वाटर वाले पार्ट छोटे छोटे से दिख रहे हैं नंबर्स, तो मैं इनमें काम करना प्रेफर करूंगा। पहले वाले में वाटर का कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन कितना होगा, three divided by three plus eight eleven. Mixture में कितना होगा, वन डिवाइडेड बाय फाइव, और जो सेकंड हमारा, अ, सॉल्यूशन है उसमें कितना होगा, one divided by one plus five six, ये वन है, ठीक है। अब ये टोटल हमें फ्रैक्शंस यहाँ पर दिख रहे हैं, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फ्रैक्शंस को हटाने की कोशिश करेंगे। तो नीचे एक मैं लाइन ऑफ Alligation दूसरी बना लेता हूँ, इसी को वो डिनोट करेगी। अब इस वाले में अगर आप एलसीएम देखें 11, 5 और 6, तो 11 इंटू फाइव इंटू सिक्स हमारा एलसीएम हो जाएगा। इस वाले को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे अपने एलसीएम से तो 11 हट जाएगा, सिक्स फाइव से थर्टी, थर्टी इंटू थ्री हमें देगा 90। बीच वाले पार्ट की बात करें 11 इंटू फाइव और 6, यहाँ से हमें मिलेगा 5 हटा के 66 और यहाँ पर हमें मिलेगा 55। अब गैप हम, अ, निकालते हैं इनके बीच में, 66 और 55 के बीच में गैप कितना है, 11 का, उसे हम यहाँ पे लिख देंगे। 90 और, अ, 66 में गैप कितना है, 24 का, उसे हम यहाँ पे लिख देंगे। बस यहाँ से हमें सारी वैल्यूज मिल गई। अब ये 11 प्लस 24, 11 प्लस 24 ये कितना होता है हमारा 35। यही 35 करस्पॉन्ड कर रहा है किसको, 35 लीटर्स को, जो कि हमें क्वेश्चन में दिया है 35 लीटर। हमसे पूछा है पहले वाले पार्ट से कितना लिया होगा, तो 11, ठीक है, एक करस्पॉन्ड कर रहा है एक को, 11 करस्पॉन्ड करेगा 11 को, तो 11 लीटर्स मतलब ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। Question number 4, a 10 litre mixture contains wine and water in ratio five is to three. 2 litres of solution is removed from it. What is the ratio of water and wine in the remaining solution? अब इसमें कुछ भी सॉल्व करने जैसा नहीं है इस क्वेश्चन में, सिंपली एक, एक लॉजिक समझाने के लिए मैंने आपको ये क्वेश्चन दिया हुआ था। एक हम यहाँ पे कंटेनर ड्रॉ कर लेते हैं। मान लेते हैं कि ये एक बड़ा सा कंटेनर है, ठीक है, ये एक बड़ा सा कंटेनर है। अब हमने क्या किया, इस कंटेनर में कोई एक mixture या कोई सॉल्यूशन है। हम पिछली क्लास में देख चुके हैं कि जो भी mixture या सॉल्यूशन हमसे हम डील कर रहे हैं वो सारे होमोजेनियस mixture हैं। तो होमोजेनियस मिक्सचर्स में आप कितना भी हिस्सा उसमें से चाहे आप एक चम्मच निकालिए, आप उसमें से चाहे एक ग्लास भर के निकालिए या उसका आधा कर दीजिए या पूरा ले लीजिए, हमेशा जो पार्ट्स रहेंगे उनका जो कॉन्सेंट्रेशन रहेगा वो एग्जैक्टली सेम रहेगा, उसमें कोई डिफरेंस नहीं आता, ठीक है। तो अगर ये बड़ा सा कंटेनर है जो कि पूरा है किसी एक mixture से भरा हुआ है, मान लेते हैं इसका, इस mixture का जो रेशो है वो है थ्री इज टू टू, एक एग्जाम्पल के लिए हम ले रहे हैं थ्री इज टू टू, या एक काम करते हैं यही वाला हम लिख लेते हैं। यहाँ पर हमें दिया है फाइव इज टू थ्री, तो फाइव three. Five is to three हमारा कॉन्सेंट्रेशन है इस पूरे कंटेनर में। अब इस कंटेनर से मैंने कुछ हिस्सा निकाल लिया, तो यहाँ पर हम एक दूसरा कंटेनर ड्रॉ कर लेते हैं। मान लेते हैं कि मैंने इतना हिस्सा निकाल दिया, ठीक है, इतना हिस्सा हमने निकाला तो बचा कितना हिस्सा होगा, मान लेते हैं कि इतना हिस्सा बचा होगा। तो ये टोटल कंटेनर था, उसमें से मैंने इतना हिस्सा निकाल दिया और इतना हिस्सा अब बचा। सिंपल सा लॉजिक होता है, जब हमें पता है कि होमोजेनियस mixture है तो इस कंटेनर में से कितनी भी मैं क्वांटिटी निकालूं, जितनी क्वांटिटी मैं निकालूँगा वो भी बिल्कुल सेम सॉल्यूशन रहने वाला है उसी कॉन्सेंट्रेशन का। तो यहाँ पर भी जो हमारा कॉन्सेंट्रेशन रहेगा वो रहेगा फाइव इज टू थ्री, कोई चेंज नहीं होता है। और जितना हिस्सा बचा होगा उसमें क्या, अगेन होमोजेनियस mixture है तो उसमें भी कोई चेंज नहीं आना, पूरा जो कॉन्सेंट्रेशन है वो एग्जैक्टली सेम रहने वाला है। तो यहाँ पर भी हम लिखेंगे कॉन्सेंट्रेशन फाइव इज टू थ्री। तो ये था हमारा ओरिजिनल कंटेनर, इसमें से हमने इतना हिस्सा निकाला और ये था हमारा बचा हुआ। तो आप देखेंगे चाहे इनिशियल आपका सॉल्यूशन हो, उसमें से निकाला हुआ हिस्सा हो, चाहे बचा हुआ हिस्सा हो, सब का कॉन्सेंट्रेशन सेम रहने वाला है। रीजन इसके पीछे सिंपल सा है कि होमोजेनियस mixture होता है। होमोजेनियस mixture में से जब आप क्वांटिटी को निकालते हैं तो निकाली हुई क्वांटिटी या बची हुई क्वांटिटी दोनों का कॉन्सेंट्रेशन एग्जैक्टली सेम रहता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा five is to three, option number D. ठीक है, बस इतना सा लॉजिक मुझे समझाना था, क्योंकि आगे जब हम रिप्लेसमेंट के क्वेश्चन अब देखेंगे तो वहां पे ये चीज आपको काम आएगी। Question number five, a mixture contains wine and water in ratio five is to three. What part of mixture must be removed and replaced with water for the resultant mixture to have equal quantities of water and wine? अब इसे करने के दो तरीके हैं, मैं आपको दोनों तरीके बताता हूं। पहला है लॉजिकल तरीका, ठीक है। सबसे पहले हम लिख लेंगे यहाँ पे रेशियोज को। तो जो कंटेनर है वो उसका रेशियो जो है उसमें जो जितना भी mixture है उसमें रेशियो है five is to three. Five is to three है हमारा वाइन और वाटर का रेशियो। अब इसमें से हमने कुछ हिस्सा निकाला, या हाँ ठीक है, कुछ हिस्सा हमने निकाला और उसकी जगह हमने पानी को डाला। तो ये रिप्लेसमेंट विथ, यहाँ पे मैं साइड में लिख देता हूँ रिप्लेसमेंट विथ प्योर कंपोनेंट।
रिप्लेसमेंट विद प्योर कंपोनेंट के क्वेश्चन हैं। अब रिप्लेसमेंट विद प्योर कंपोनेंट का क्या मतलब होता है? अब देखिए, जैसे यहाँ से पूरा mixture था वाइन और वाटर का, इस mixture को मैंने निकालने के बाद उसमें मिलाया क्या? उसमें मैंने मिलाया वाटर। तो वाटर एक प्योर कंपोनेंट है, वाइन अपने आप में एक प्योर कंपोनेंट है, वाटर अपने आप में एक प्योर कंपोनेंट है। इन दोनों को मिलाया हुआ था इस mixture में, इस five is to three ratio में, इसलिए ये हमारा था सॉल्यूशन। अब उस सॉल्यूशन में से कुछ हिस्सा निकालने के बाद उसमें डाल क्या रहे हैं? पानी डाल रहे हैं, तो पानी एक प्योर कंपोनेंट है, इसलिए ये हुआ रिप्लेसमेंट विद प्योर कंपोनेंट। दूसरी बात, जितना हिस्सा हमने निकाला था उतना ही हमने पानी डाला है, ठीक है, रिप्लेस वर्ड यूज हुआ है यहाँ पे। तो जितना हिस्सा हमने सॉल्यूशन का निकाला उतना हिस्सा हमने वापस उसमें पानी का डाल दिया। अब इन्होंने लास्ट में बोला है कि जो रिजल्टेंट mixture है उसमें equal quantity of water and wine होनी चाहिए। अब equal quantity of water and wine का क्या मतलब है? देखिए तीन स्टेप हैं। सबसे पहले इसे मैं इस कलर से लिख लेता हूँ। सबसे ऊपर पहले एक सॉल्यूशन रहा होगा, इनिशियल सॉल्यूशन, जिसमें से हमने हिस्सा निकाला, ठीक है। अब जब हमें पता है, जैसा हमने यहाँ देखा था, इस वाले पार्ट में से अगर हम इतना पार्ट हटा देंगे तो जो बचा हुआ पार्ट है उसका भी कंसंट्रेशन क्या रहने वाला है, एग्जैक्टली सेम रहने वाला है। तो यहाँ पर कुछ हिस्सा रहा होगा इनिशियल सॉल्यूशन का, उसमें से हमने कुछ हिस्सा सॉल्यूशन का निकाल दिया, बचा कितना, ये वाला, तो उसका भी कॉन्सेंट्रेशन फाइव इस टू थ्री रहने वाला है, चाहे ऊपर वाला हो चाहे नीचे वाला। तो मैं यहाँ पर भी लिख देता हूँ five is to three, colour change करके लिख देता हूँ, है ना, फाइव इज टू थ्री। जो स्टेप नंबर वन वाला है इसे हम अभी नहीं लिख रहे हैं, हम start five is to three second step से करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जो ये वाला हिस्सा था इसमें से हमने कुछ सॉल्यूशन निकाला, बचे हुए सॉल्यूशन में भी जो हमारा कॉन्सेंट्रेशन रहना है वो एग्जैक्टली सेम रहना है। अब यहाँ पे अगर मैं पार्ट्स की बात करूँ तो five plus three total eight parts हैं। आप एट लीटर मान के भी कर सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो एट यूनिट्स या एट पार्ट्स, ठीक है, कैसा भी आप इसे डील कर सकते हैं। अब जो रिजल्टेंट mixture होगा, मतलब स्टेप नंबर थ्री, यहाँ पे जो वाइन एंड वाटर का रेशियो है वो इक्वल होना चाहिए। अब आप देखेंगे ये वाला अगर मेरा टोटल सॉल्यूशन मान लेते हैं आठ लीटर होता तो उसमें से पाँच लीटर क्या बन जाता मेरा वाइन, और तीन लीटर क्या बनता मेरा वाटर। अब जब मैं इसमें वापस पानी डालूंगा तो जो मेरा वाइन वाला पार्ट है उसका क्वांटिटी तो चेंज होगा नहीं, वो तो हमेशा पाँच लीटर ही रहने वाला है, है ना। तो इसलिए मैं यहाँ पर लिखूंगा फाइव। अब चूंकि इक्वल क्वांटिटी बनानी है तो यहाँ पर इसका मतलब कि जो पानी है फाइव इज टू फाइव, पानी भी हमारा पाँच लीटर होना पड़ेगा तभी इक्वल क्वांटिटी होगी, वन इज टू वन का रेशो बनेगा। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारे टोटल पार्ट्स कितने हो गए, दस, ठीक है। तो इनिशियल हमारा कुछ एक सॉल्यूशन रहा होगा, हमें नहीं पता कि वो कितने लीटर का था, उसमें से हमने कुछ पार्ट निकाला, सॉल्यूशन का हिस्सा निकाला और फिर उसमें से हमने वापस पानी डाला। अब यहाँ पे भी फाइव है, यहाँ पे भी फाइव है। क्यों? क्योंकि वाइन का जो टोटल क्वांटिटी है वो तो सेम रहने वाली है, उसमें तो कोई चेंज हो नहीं रहा है। सेकंड और थर्ड स्टेप में, फर्स्ट स्टेप की अभी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, सिर्फ सेकंड और थर्ड स्टेप को अभी हम देख रहे हैं। तो जो वाइन की क्वांटिटी रहेगी वो एग्जैक्टली सेम रहेगी। कंपोनेंट हमने क्या ऐड किया वहाँ पे, सिर्फ वाटर को ऐड किया। अब अब मैं अगर बात करूँ फर्स्ट वाले पार्ट की कि यहाँ पे टोटल पार्ट्स क्या रहे होंगे, एट तो हम ऑब्वियसली नहीं लिखेंगे। एट कब हुआ था कि यहाँ पे कुछ क्वांटिटी क्वांटिटी थी, उसमें से हमने सॉल्यूशन निकाला तो एट हो गया, वापस हमने उसमें उतना ही पार्ट डाला तो टेन हो गया, मतलब दस ही जो है यहाँ पर भी रहा होगा। तो दस लीटर के सॉल्यूशन से हमने दो लीटर सॉल्यूशन निकाला और उसमें फिर दो लीटर हमने वहाँ पे पानी डाल दिया। इस तरह से हम रेशियोज में डील कर रहे हैं। हमें निकालना क्या है, what part of the mixture was removed, तो क्लियरली हमें दिख रहा है दो यूनिट रिमूव किए थे। What part of the mixture, तो दो यूनिट रिमूव किए थे, टोटल टोटल mixture था कितना, टेन यूनिट्स का, तो टेन, ये हो गया हमारा one by five. Option number D हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये था लॉजिकल तरीका इस रिप्लेसमेंट को समझने का कि इनिशियली हमारा फाइव इस टू थ्री में रहा होगा सॉल्यूशन, कितने पार्ट थे अभी हमें उससे डील नहीं करना है। कुछ हिस्सा निकालने के बाद अगेन जो जितना हिस्सा बचा वो भी फाइव इस टू थ्री के ही रेशियो के कॉन्सेंट्रेशन में रहेगा। अब इसमें जब हमने वा, वापस पानी को रिप्लेस किया तो जो बचा, जो हमारा रिजल्टेंट सॉल्यूशन था उसमें इक्वल क्वांटिटी वाटर और वाइन की हो गई। तो मैंने इस वाले पार्ट को पकड़ा, फाइव यहाँ से और फाइव ये, कि अगर यहाँ पे पाँच यूनिट मेरा वाइन था तो बाद वाले सॉल्यूशन में, रिजल्टेंट सॉल्यूशन में भी पाँच लीटर ही वाइन रहने वाला है, क्योंकि वाइन से तो हम कोई छेड़छाड़ यहाँ पे कर नहीं रहे। क्या किया है हमने, सिर्फ पानी को ऐड किया है। तो इक्वल क्वांटिटी बनाने के लिए मैंने लिखा फाइव इस टू फाइव, यहाँ पे टोटल क्वांटिटी बन गई दस, यहाँ पर थी आठ, तो क्लियरली हमें दिख रहा है कि इनिशियली भी दस रही होगी। तो दस से हम पहले हमने सॉल्यूशन निकाला तो हम आ गए आठ लीटर पे, आठ में फिर हमने उतना ही पानी मिलाया तो हम बन गए दस लीटर पे। मतलब यहाँ से अगर दो लीटर हटाया होगा तो यहाँ पे दो लीटर जोड़ा। ये था हमारा सॉल्यूशन हटाया था और ये था हमारा पानी जो हमने जोड़ा। तो कितनी क्वांटिटी हमने हटाई थी, टू, कितने में से, दस में से, तो वन अपॉन फाइव हमारा आंसर हो गया। ये है पहला तरीका, लॉजिकल तरीका करने का। अब जो मेथड हम करेंगे वो हम ज़्यादातर यूज़ करेंगे mixture alligation के रिप्लेसमेंट क्वेश्चंस में। 90% से ज़्यादा क्वेश्चंस इस मेथड से सॉल्व हो जाने वाले हैं, इनफैक्ट 90% से भी ज़्यादा, ठीक है। और ये जो मेथड है ये भी आपके लिए नई नहीं है। हम जो यूज़ करते हैं वो होता है C one V one is equal to C two V two, ठीक है। पहले भी हमने किसी क्लास में ये फॉर्मूला यूज़ किया था C one V one C two V two का, जहाँ पे पल्प एंड वाटर वाला था या फिर जहाँ जहाँ पे इवापोरेट हो जाता है पानी, वहाँ पर हम C one V one C two V two को हम यूज़ करते हैं। अब इसका मतलब क्या होता है, अगर आप देखें, हमने प्रोपोर्शनैलिटी की बेसिक क्लास में हमने देखा था प्रोपोर्शनैलिटी क्या होता है।
तो यहाँ पर अगर हम देखें सी क्या होता है कॉन्सेंट्रेशन, वी क्या होता है वॉल्यूम। तो दो कंपोनेंट हैं अगर वाइन और वाटर, तो इनमें से कोई भी एक कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन मान लेते हैं, वाइन का कॉन्सेंट्रेशन और वॉल्यूम किसका, टोटल वॉल्यूम, वाइन और वाटर का टोटल वॉल्यूम मिला के। अब इस वाले फॉर्मूले को अगर आप देखें तो आप पाएंगे कि जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वॉल्यूम के। इसका क्या, क्या मतलब होता है कि वॉल्यूम को, अब यहाँ पे अगर मैं सी और वी लिख दूं, कलर चेंज करके लिख देता हूं ताकि कंफ्यूजन ना रहे। यहाँ पे अगर मैं सी लिखूं, यहाँ पे अगर मैं वी लिखूं, अब वॉल्यूम अगर मैं दो गुना कर दूं तो मेरा कॉन्सेंट्रेशन कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा। वॉल्यूम अगर मैं आधी कर दूं तो मेरा कॉन्सेंट्रेशन कितना हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा, क्योंकि ये इन्वर्सली काम करते हैं। इसको अगर आपने डबल किया तो ये आधा हो जाएगा, इसको आपने अगर आधा किया तो ये डबल हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा पूरा चल रहा है कि एक किसी भी mixture में अगर एक कंपोनेंट का जो हमारा कॉन्सेंट्रेशन है वो टोटल mixture के वॉल्यूम से किस तरह से वेरी करता है। अब हमें इन क्वेश्चंस को सॉल्व कैसे करना है। पहला है हमारा वाइन एंड वाटर, इतना था, उसमें से हमने कुछ mixture रिमूव किया, तो रिमूव करने के बाद भी जो कॉन्सेंट्रेशन रहेगा बचे हुए हिस्से का वो फाइव इस टू थ्री रहेगा, है ना। इस बात को हम ऊपर अच्छे से समझ चुके हैं। उसके बाद हमने उसमें क्या मिला दिया, पानी को मिला दिया। उतना ही हिस्सा हमने, जितना हिस्सा निकाला था उतना हिस्सा हमने उसमें पानी का मिला दिया। अब रिजल्टेंट mixture में जो वाइन एंड वाटर है उसका रेशो इक्वल क्वांटिटी मतलब वन इस टू वन हो जा, हो जाने वाला है। अब हम काम करेंगे C one V one is equal to C two V two पे। तो मान लेते हैं कि जब उतना हिस्सा हमने निकाल दिया, जो भी हिस्सा था, जो भी पार्ट था उतना हमने निकाल दिया, उसके बाद रेशो हमारा बचा फाइव इस टू थ्री। अब इसमें ये जो कॉन्सेंट्रेशन हम लेते हैं ये कौन से कंपोनेंट का लेंगे, वाइन का लेंगे कि वाटर का लेंगे? तो इसका सबसे सिंपल तरीका है कि यहाँ पर हम कॉन्सेंट्रेशन उसी कंपोनेंट का लेंगे जो कि मिलाया ना जा रहा हो। जैसे यहाँ पर अगर पानी को हमने, पानी से हमने रिप्लेस किया है तो हम वाइन का कॉन्सेंट्रेशन लेंगे, अगर हम वाइन से रिप्लेस करते हैं तो हम पानी का कॉन्सेंट्रेशन लेते हैं। ठीक है, इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हम पानी से रिप्लेस कर रहे हैं तो हम कॉन्सेंट्रेशन किसके, वाइन के कॉन्सेंट्रेशन पे काम करेंगे। फाइव इस टू थ्री है तो वाइन का कॉन्सेंट्रेशन कितना हो जाएगा, five divided by five plus three eight. Total solution अगर एट का होगा तो उसमें वाइन फाइव है तो वाइन का कॉन्सेंट्रेशन निकला फाइव इंटू एट। ये हुआ हमारा सी वन। अब वी वन कितना उसमें हिस्सा रहा होगा अभी हमें ये नहीं पता, तो हम इसे लिख देंगे V one as it is. ये बराबर होना चाहिए किसके, ये बराबर होना चाहिए सी टू वी टू। अब सेकंड वाले में जब उसमें हमने रिप्लेस कर दिया, अब जो रेशो था वो कितना है, इक्वल क्वांटिटी मतलब वन इज टू वन। तो वन इज टू वन का मतलब एक हिस्सा अगर हमारा वाइन है तो एक हिस्सा हमारा वाटर है, तो वाइन का कॉन्सेंट्रेशन कितना हो जाएगा, one upon one plus one मतलब टू। और यहाँ पे अगेन मिलाने के बाद कुछ हमारी इनिशियल वॉल्यूम या वी टू हो गई होगी। अब इसे हम सॉल्व करेंगे किसके लिए, V1 और V2 का रेशो निकालेंगे। तो यहाँ से हमें काट के ये देगा 4, तो V1 divided by V2 हमें मिलेगा 4 डिवाइडेड बाय 5। अब ये V2 क्या डिनोट कर रहा है और V1 क्या डिनोट कर रहा है? V1 वो हिस्सा था जो पार्ट को निकाल देने के बाद बचा था और V2 वो हिस्सा है जो वापस रिप्लेस कर देने के बाद हो गया था। अब इस जैसे हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में देखा था, इसी में देखा था इनफैक्ट कि जो ऊपर हमने लिखा था फाइव इस टू थ्री का रेशो, फिर वो टेन हिस्से, उसमें दस हिस्से थे, वो आठ हिस्से बन गए थे, फिर वो वापस से वो दस हिस्सा बन गया था। मतलब ये जो we to है यही इनिशियल वॉल्यूम रहता है हमारा। तो हमें पता है कि हिस्सा हमने कितना निकाला है, फाइव और फोर में डिफरेंस एक यूनिट का, टोटल कितना रहा होगा फाइव यूनिट्स। तो अगेन हमारे पास मिल रहा है वन इस टू फाइव। तो ये दो तरीके हैं करने के, आपको कैसे करना है, आपको ये सी वन we one वाला तरीका लगाना है। तो अभी हमने पहला क्वेश्चन किया है, अभी भी आपको कंफ्यूजन होगा I am sure. आगे के क्वेश्चंस आप और देखिए, आपके सारे कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे। Question number six, the mixture contains wine and water in ratio eight is to five. What part of mixture must be removed and replaced with water for the resultant mixture to have equal quantity of water and wine? Exactly ऊपर वाले जैसा ही क्वेश्चन है, सिर्फ यहाँ पे हमने रेशो चेंज कर दिया है और रिप्लेसमेंट अभी भी हम वाटर से ही कर रहे हैं। तो जब हम वाटर से रिप्लेस कर रहे हैं तो हम किसके कॉन्सेंट्रेशन में काम करेंगे, हम वाइन के कॉन्सेंट्रेशन में काम करेंगे। वाइन का कॉन्सेंट्रेशन कितना होगा यहाँ से, eight divided by eight, eight plus five thirteen into volume one. Next में इक्वल क्वांटिटी हो गई है तो यहाँ पे वाइन का कॉन्सेंट्रेशन कितना हो जाएगा, one divided by two into V two. तो इसे जब हम सिंप्लीफाई करेंगे V one upon V two, ये हमें मिलेगा थर्टीन डिवाइडेड बाय सिक्सटीन। ठीक है, तो we one यानी थर्टीन पार्ट जो है वो हिस्सा था जो रिप्लेस हो, जो निकालने के बाद बचा था। We to वो हिस्सा है जो वापस हमने रिप्लेस करने के बाद बनाया। तो इनिशियली भी सोलह लीटर रहा होगा, उसमें से हमने तीन लीटर कम किया तो तेरह लीटर बन गया, फिर उसमें तीन लीटर पानी वापस मिलाया तो वो वापस सोलह लीटर बन गया। हमें निकालना है what part of the mixture was removed, तो तेरह और, अ, सोलह में डिफरेंस कितना है, तीन का, आउट ऑफ इनिशियल वॉल्यूम कितना रहा होगा सिक्सटीन, तो थ्री अपॉन सिक्सटीन हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, एग्जैक्टली ऊपर वाला ही कंसेप्ट है, C one V one is equal to C two V two हम यहाँ पर लगा रहे हैं। वॉल्यूम रहता है हमेशा टोटल mixture का और कॉन्सेंट्रेशन रहता है हमारा उस वाले कंपोनेंट का जिसे हम रिप्लेस ना कर रहे हो। मतलब अगर हम पानी से रिप्लेस कर रहे हैं तो हम वाइन का कॉन्सेंट्रेशन लेंगे, अगर हम वाइन से रिप्लेस कर रहे होते हैं तो हम पानी का कॉन्सेंट्रेशन लेते हैं। और हम आगे क्वेश्चंस को सॉल्व करके देखते हैं। A mixture contains wine and water in ratio seven is to twelve. What part of mixture must be removed and replaced with wine? अब की बार हम वाइन से रिप्लेस कर रहे हैं, रिजल्टेंट mixture में वाइन एंड वाटर का रेशो इतना हो जाना चाहिए। अब अगेन हम चूंकि वाइन से रिप्लेस कर रहे हैं तो हम काम किस पे करेंगे, वाटर के कॉन्सेंट्रेशन में। यहाँ पर कितना होगा वाटर का कॉन्सेंट्रेशन, twelve upon twelve plus seven nineteen.
into volume one. ये किसके बराबर होगा? अगेन यहाँ पर हम किसका कॉन्सेंट्रेशन लेंगे? वापस वाटर का। तो six divided by six plus five eleven multiply by V two. Six से हम सिंप्लीफाई करें तो ये होगा टू टाइम्स। अब अगर हम V one upon V two का रेशो निकालना चाहें, V one upon V two निकाल रहे हैं तो ऊपर ये जाएगा नाइनटीन और नीचे रहेगा ये ट्वेंटी टू। इसका मतलब बाईस लीटर या बाईस हिस्से इनिशियली रहे होंगे, उस बाईस लीटर या बाईस हिस्सों में से हमने तीन लीटर यहाँ, यहाँ से निकाला तो उन्नीस लीटर बन गया था, और फिर तीन लीटर हमने वापस उसमें वाइन मिला दी, तो कितना पार्ट हुआ? नाइनटीन और ट्वेंटी टू में डिफरेंस है तीन का, आउट ऑफ टोटल वॉल्यूम कितना रहा होगा? ट्वेंटी टू। तो three twenty two, option number B हमारा आंसर हो जाएगा। A mixture contains wine and water in ratio eight is to thirteen. What part of the mixture must be removed and replaced with wine for the resultant mixture to have wine and water in ratio four is to five? Again ऊपर वाले जैसा क्वेश्चन है, हम रिप्लेस कर रहे हैं वाइन से, तो हम किसके कॉन्सेंट्रेशन में काम करेंगे? वाटर के। यहाँ पर है thirteen divided by thirteen plus eight twenty one, ये वाटर का कॉन्सेंट्रेशन हुआ। Total volume V one, again यहाँ पे वाटर का कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगा five divided by four plus five nine into V two. अब यहाँ से कुछ भी सिंप्लीफाई होता हुआ यहाँ से दिख जाएगा नाइन, थ्री से थ्री टाइम्स, ये जाएगा हमारा सेवन टाइम्स। थर्टीन इंटू थ्री, या पहले हम लिख लेते हैं V one upon V two, ये रेशो कितना हो जाएगा? सेवन फाइव सा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव, और नीचे आएगा thirteen into three thirty nine. ये हुआ हमारा वी वन और वी टू का रेशो। अगेन थर्टी नाइन जो है वो इनिशियल क्वांटिटी रही होगी, उसमें से हमने चार लीटर सॉल्यूशन निकाला तो थर्टी फाइव लीटर बन गया। फिर वापस हमने थर्टी फाइव लीटर में चार लीटर वाइन को मिलाया तो फिर से वॉल्यूम हमारा थर्टी नाइन बन गया। अब हमसे पूछा है what part of the mixture was remove, तो यहाँ से हम देखेंगे चार पार्ट रिमूव किए थे, कितने में से? थर्टी नाइन में से। ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अब आपको इतने क्वेश्चंस में सी वन वी वन वाला मेथड अच्छे से समझ में आ गया होगा कि हम उसे कैसे अप्लाई करते हैं। सिंपली आप देखिए कि किस चीज़ को हम रिप्लेस कर रहे हैं, जिस चीज़ को रिप्लेस कर रहे हैं उसके अलावा जो बचा हुआ पार्ट है उसका हम कॉन्सेंट्रेशन निकालेंगे, फिर उसे C one V one C two V two से हम उसे इस तरह से सॉल्व कर लेंगे। Question number nine, from a solution containing milk and water in ratio three to four, seven litre solution is drawn off and replaced by water. If the resultant mixture has milk and water in ratio one is to two, then what was the volume of the original solution? Again पिछले वाले जैसे ही क्वेश्चन है, यहाँ पर हम रिप्लेस कर रहे हैं पानी से, तो हम किसके कॉन्सेंट्रेशन में काम करेंगे? दूध के। दूध का कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे कितना रहेगा? Three divided by three plus four seven into, अब यहाँ पे हमें पता है कि हम we one और we to निकालते हैं, है ना, तो हम यहाँ पर जो रेशो है वो V one upon V two as it is लिख लेते हैं।
is equal to, again यहाँ पे किसका कॉन्सेंट्रेशन आएगा हमारे मिल्क का, यहाँ पर है वन और टू, तो कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगा वन और थ्री। ये जो we to यहाँ पर लिखते थे उसे हमने यहीं पर अभी एक साथ लिख दिया। अब अगर इसे हम सिंप्लीफाई करें तो V one upon V two हमें मिलेगा सेवन डिवाइडेड बाय नाइन। अब हमें पता है कि यहाँ से दो यूनिट नौ लीटर या नौ यूनिट पहले रहा होगा, उस नौ यूनिट में से दो यूनिट हमने mixture निकाला, सात यूनिट बन गया, फिर सात यूनिट में हमने दो यूनिट वापस पानी मिलाया तो अगेन वो नौ लीटर बन गया, दो नौ यूनिट बन गया। अब हमें ये जो दो यूनिट है उसकी वैल्यू दी है, seven litre solution is drawn off. इसका मतलब दो जो है, दो कहाँ से आया, सेवन और नाइन का डिफरेंस है, तो दो करस्पॉन्ड करता है सात को, ठीक है, क्योंकि सात हमें यहाँ पे वैल्यू दी है। हमसे पूछा है कि वॉल्यूम ऑफ ओरिजिनल सॉल्यूशन क्या होगा। ओरिजिनल सॉल्यूशन कितना, नाइन यूनिट्स, तो नाइन किससे करस्पॉन्ड करेगा, seven into nine divided by two, seven nine से सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री को हम टू से डिवाइड करेंगे तो ये जाएगा थर्टी और one, thirty one point five. Option number C हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऊपर वाले जो क्वेश्चंस थे उसी का एक स्टेप और अब हम आगे निकले हैं, कितना हिस्सा निकला उसको यहाँ पे इन्होंने वैल्यू दे रखी है हमें सात लीटर, तो उससे हमने यूनिटरी मेथड लगा के इसे अब उसके टोटल वॉल्यूम हमने निकाल लिया। A 20 liter mixture of milk and water contains milk and water in ratio three is to two. 10 liters of the mixture is removed and replaced with pure milk, and the operation is repeated once more. At the end of the two removal and replacement, what is the ratio of milk and water in the resultant mixture? अब जैसा हमने ऊपर वाले क्वेश्चंस में देखा था वहां पर हम सिर्फ एक बार रिप्लेसमेंट कर रहे थे, अब क्या हो रहा है कि यहाँ पर हम दो बार रिप्लेस कर रहे हैं, तो उससे अब हमें कोई फर्क नहीं पड़ना है, कॉन्सेंट्रेशन एग्जैक्टली वही रहेंगे, चेंजेस जो भी आएगा वो वॉल्यूम में आएगा, ठीक है। अब इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे करेंगे, अगेन हम रिप्लेस किससे कर रहे हैं, यहाँ पर भी मिल्क से कर रहे हैं और दूसरी बार रिपीट करेंगे तो भी हम रिप्लेस मिल्क से ही कर रहे हैं, ठीक है। रिप्लेस मिल्क से कर रहे हैं तो हम किसके कॉन्सेंट्रेशन में काम करेंगे, वाटर के कॉन्सेंट्रेशन में काम करेंगे। वाटर का कॉन्सेंट्रेशन कितना बनेगा initially, two divided by two plus three five into, अब हमें काम करना है वॉल्यूम में। जैसा हमने यहाँ पे देखा था हम मल्टीप्लाई करते हैं वॉल्यूम के रेशो से, मल्टीप्लाई करने के बाद हमें नए सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन मिल जाता है जिस भी कंपोनेंट का हम यहाँ से निकाल रहे होते हैं। सेम लॉजिक हम यहाँ पर भी लगाएंगे, V one upon V two से हमें मल्टीप्लाई करना है, लेकिन यहाँ पे और इसमें एक बार वॉल्यूम हमारे मल्टीप्लाई होंगे थ्री फोर। इस तरह से जितने भी बार रिप्लेसमेंट होगा, एक बार रिप्लेसमेंट होता तो हम सिर्फ ये वाला पार्ट लेते, दो बार रिप्लेस करना है तो हम इस तरह से लेंगे, तीन बार करना होता तो और हम इसके वॉल्यूम्स के रेशो को मल्टीप्लाई करते जाते। अब बात यह आती है कि वॉल्यूम का रेशो निकलेगा कैसे। इस वॉल्यूम के रेशो को निकालने के लिए आप ऐसे लिखिए, 20 लीटर इनिशियल था तो मैं यहां पे लिख दूंगा 20, फिर क्या किया आपने, 10 लीटर उसमें से निकाला, 10 लीटर आपने उसमें से निकाला तो कितना बन गया आपके पास, 10 लीटर। फिर आपने 10 लीटर को वापस रिप्लेस किया, मतलब यहाँ पे आपने 10 लीटर फिर जोड़ा। अब आपका वॉल्यूम कितना बन गया होगा टोटल, अगेन 20 बन गया होगा। ये हुआ हमारा पहला ऑपरेशन। सेकेंड ऑपरेशन, फिर से आपने उसमें से 10 लीटर सॉल्यूशन निकाला, आपका टोटल वॉल्यूम बन गया 10 लीटर। फिर आपने उसमें 10 लीटर, हम क्या मिला रहे हैं यहाँ पे, पानी, मिल्क, 10 लीटर मिल्क आपने फिर मिलाया, अब आपका टोटल वॉल्यूम बन गया वापस से 20। अब एक चीज़ और, और यहाँ पे आप ध्यान रखिए, जैसा हमने ये चीज़ ऊपर भी देख चुके हैं, ये 20 लीटर वाला जो सॉल्यूशन था इसमें रेशो कितना था, थ्री टू टू। अब इसमें से अगर 10 यूनिट हमने निकाल दिए, 10 लीटर निकाल दिए, तो इस वाले में जो रेशो रहेगा वो क्या रहेगा। अगेन आपको पता है कि जब हम सॉल्यूशन निकाल रहे हैं तो अगला सॉल्यूशन जो है इन दोनों का जो रेशो रहेगा कॉन्सेंट्रेशन का वो एग्जैक्टली सेम रहेगा, थ्री टू टू रहना है। तो इस वाले पार्ट में तो कोई बदलाव नहीं आ रहा है जब हम यहाँ से 10 लीटर घटा रहे हैं। कॉन्सेंट्रेशन कब बदलेगा, जब आप इसमें प्योर कंपोनेंट मिलाएंगे इस वाले पार्ट में। मतलब जब आप 20 से 10 पे आ रहे हैं इनिशियली तो यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन चेंज नहीं हो रहा है क्योंकि आप सिंपली सॉल्यूशन में से कुछ हिस्सा निकाल ले रहे हैं। फिर जब आप 10 में वापस 10 लीटर प्योर कंपोनेंट मिला रहे हैं उसकी वजह से अब आपका कॉन्सेंट्रेशन चेंज होगा। तो जो कॉन्सेंट्रेशन चेंज होगा वो कौन से हिस्से में होगा, इस वाले में। तो यही वाला हिस्सा हम यहाँ पर लिखेंगे मल्टीप्लिकेशन में। तो वॉल्यूम का रेशो हो जाएगा हमारा 10 डिवाइडेड बाय 20। ये बात हुई हमारे एक रिप्लेसमेंट के लिए। अब सेकंड रिप्लेसमेंट में क्या होगा, अगेन अगर आप देखो यहां पर हमने प्योर कंपोनेंट मिलाया था, ठीक है, तो 20 हमारा वापस बन गया था। अब इस वाले सॉल्यूशन में से अगेन अगर मैं 10 लीटर सॉल्यूशन निकालूंगा तो इस वाले सॉल्यूशन और इस वाले सॉल्यूशन में कोई चेंज होगा क्या कॉन्सेंट्रेशन में? कॉन्सेंट्रेशन में कोई चेंज नहीं होगा क्योंकि 20 लीटर में से अगर मैं 10 लीटर सॉल्यूशन निकाल लेता हूं तो दोनों सॉल्यूशन का रेशो कॉन्सेंट्रेशन बराबर रहने वाला है। कॉन्सेंट्रेशन कब बदलता है, जब हम उसमें कोई दूसरा कंपोनेंट मिलाते हैं। कंपोनेंट हमने कब मिलाया, 10 लीटर मिल्क जब हमने उसमें वापस मिलाया, तो अगेन यहाँ पे चेंज कब होगा, 10 और 20। तो ये हमारा वॉल्यूम का रेशो हुआ सेकेंड रिप्लेसमेंट के लिए। इसे अगेन हम मल्टीप्लाई कर देंगे 10 अपॉन 20 से। ये हमें क्या देता है, सेकेंड वाला कॉन्सेंट्रेशन देता है, क्योंकि वॉल्यूम के जो रेशो थे वो तो हमने डायरेक्टली यहीं पर मल्टीप्लाई कर लिए। हमसे पूछा गया था what is the ratio of milk and water in the resultant mixture, बस इसे हमें सिंप्लीफाई करना है। तो यहाँ से ये वाला पार्ट हट जाएगा, 2 हम यहाँ से हटा देंगे, हमारे पास बचेगा सी टू बराबर वन अपॉन टेन।
अब ये कॉन्सेंट्रेशन C2 जो है ये किसका कॉन्सेंट्रेशन है? हम दूध मिला रहे हैं तो हम किसके कॉन्सेंट्रेशन में काम कर रहे थे? हम पानी के कॉन्सेंट्रेशन में काम कर रहे थे। मतलब जो रिजल्टेंट सॉल्यूशन जो हमारा बनेगा, फाइनल वाला mixture जो रहेगा, उसमें पानी का कॉन्सेंट्रेशन वन अपॉइंट टेन रहेगा। मतलब एक हिस्सा पानी का और दस टोटल हिस्से। तो यहाँ से आपको क्लियरली दिख रहा है कि अगर दस लीटर या दस यूनिट के सॉल्यूशन में एक हिस्सा पानी का है तो दूध का कितना रहा होगा? नौ। पानी का कितना है? एक। ये पानी का है, ये टोटल है, तो इसमें से माइनस कर देंगे तो हमें दूध का मिल जाएगा। हमसे पूछा है दूध और पानी का अनुपात, तो nine is to one, option number A हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो बार बार एक से ज़्यादा के रिप्लेसमेंट के जो केस हैं, रिप्लेसमेंट विद प्योर कंपोनेंट और एक ही कंपोनेंट, यहाँ पर भी दूध से रिप्लेस हो रहा है, यहाँ पर भी दूध से रिप्लेस हो रहा है। ऐसे भी क्वेश्चंस बनते हैं जहाँ पर एक बार दूध से और एक बार पानी से रिप्लेस हो सकता है, पर वो प्रीलिम्स लेवल का क्वेश्चन नहीं होगा। ठीक है, वो मेंस या उससे भी ऊपर के लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, तो उनमें आपको परेशान नहीं होना है। आपको एक ही कंपोनेंट से रिपीटेड अगर होता है तो ये वाला क्वेश्चन काफ़ी आपके काम का है। ठीक है, अगेन ये जो प्योर कम, अगर यहाँ पे मिल्क मिलाया, आगे अगर पानी मिलाते हैं तो इस तरह का क्वेश्चन हम मेंस के टॉपिक पे देखेंगे। अभी प्रीलिम्स में हमें इतना परेशान नहीं होना है। ठीक है, जो चीज़ें आने की संभावनाएँ हैं हम सिर्फ वही चीज़ें पढ़ेंगे, ज़बरदस्ती की चीज़ें इस लेवल पे अभी हम नहीं पढ़ना चाहते। मेंस की लेवल को हम मेंस के लेवल पे देखेंगे। अब ये था हमारा दो रिप्लेसमेंट का केस। ठीक है, तो अगेन जो हम फॉर्मूला यूज कर रहे हैं थ्रू आउट वो है C one V one is equal to C two V two. Concentration किसका? जो कंपोनेंट रिप्लेस नहीं किया जा रहा है उसका। वॉल्यूम किसका? टोटल वॉल्यूम। अब एक से ज़्यादा बार जब रिप्लेसमेंट होगा तो यहाँ पर जो we one और we to का जो रेशो आता है, जो हमने पिछले क्वेश्चंस में देखा था, उसे हम वॉल्यूम के रेशियोज को हम इस तरह से निकाल लेंगे कि पहले जितना भी वॉल्यूम था उसमें से इतना हटाया सॉल्यूशन, इतना बचा, फिर उसमें प्योर कंपोनेंट मिलाया तो इतना हो गया। ये हमारा पहला वॉल्यूम का रेशियो निकला। उसी तरह से हमने दूसरा वॉल्यूम का रेशियो निकाला। इन दोनों वॉल्यूम के रेशियोज को अपने कॉन्सेंट्रेशन से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, हमें मिल गया अपना फाइनल कॉन्सेंट्रेशन। और फिर जो भी हमसे पूछा होगा वहां से वो निकाल सकते हैं। Question number eleven, a vessel full of pure acid contains ten litres of it, of which 2 liters is are drawn. The vessel is then filled with water. Next 2 liters of mixture are drawn and again the vessel is filled up with water. What is the ratio of acid left in the vessel to that of the original quantity? Again, question number 10 जैसा ही ये वाला भी क्वेश्चन है। यहाँ पर हम रिप्लेस किससे कर रहे हैं? Filled with water. Again filled with water. तो पानी से हम सॉल्यूशन को रिप्लेस कर रहे हैं, तो किसके कॉन्सेंट्रेशन में हम काम करेंगे? हम एसिड के कॉन्सेंट्रेशन में काम करेंगे। अब यहाँ पे what is the ratio of acid left in the final vessel. अब हमें यहाँ पर रेशो नहीं पता है कि कितना वो रहा होगा, लेकिन रेशो की हमें जरूरत भी नहीं है। देखिए प्योर एसिड इन्होंने लिख दिया है। प्योर एसिड का क्या मतलब? जो कॉन्सेंट्रेशन होगा उसका वन हो जाएगा।
तो अगर यहाँ पे हम एसिड के कॉन्सेंट्रेशन की बात करें तो वो हो जाएगा वन डिवाइडेड बाय वन। आपको समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ, अगर एक से ज़्यादा पार्ट होता तो हम यहाँ पे ऐड कर देते, लेकिन एक ही मतलब एक पार्ट जो टोटल हमारा एसिड है उतना ही हमारा टोटल हमारे कंपोनेंट्स है, क्योंकि प्योर एसिड है दस लीटर का, तो आप यहाँ टेन बाय टेन लिख लीजिए, बात एक ही, कोई फर्क नहीं पड़ना। तो कॉन्सेंट्रेशन हमारा हो जाएगा वन, सिंपली यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वन। अब हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे अपने वॉल्यूम के रेशोज को। तो सबसे पहले साइड में वॉल्यूम के रेशोज को निकाल लेते हैं। इनिशियली दस लीटर का हमारा प्योर एसिड था, फिर उसमें से दो लीटर हमने माइनस किया, हमारा जो यहाँ पर कितना हो जाएगा आठ। फिर हमने क्या किया, उसमें दो लीटर को वापस रिप्लेस किया, तो प्लस टू ये हमने वाटर उसमें डाला, अब हमारा वॉल्यूम कितना हो जाएगा दस। फिर हमने उसमें से दो लीटर घटाया, हमारा वॉल्यूम हो जाएगा आठ। फिर हमने उसमें दस लीटर जोड़ा पानी, तो हमारा वॉल्यूम हो जाएगा अगेन दस। अब हमारा जो वॉल्यूम का रेशोज रहेगा वो क्या हो जाएगा, आठ और दस पहले रिप्लेसमेंट के लिए, अगेन आठ और दस दूसरे रिप्लेसमेंट के लिए। इससे हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं। पहला हमारा वॉल्यूम रेशो है एट अपॉन टेन, सिंप्लीफाई करके अगर मैं लिखूँ तो फोर अपॉन फाइव। दूसरा रेशो अगेन हमारा eight into eight upon ten, इसे भी सिंप्लीफाई करके लिखूँ तो फोर अपॉन फाइव। ये हमें क्या दे देगा, सेकंड वाले पार्ट का कॉन्सेंट्रेशन, मतलब फाइनल जो हमारा mixture बनेगा उसका कॉन्सेंट्रेशन। तो क्लियरली आप यहाँ पे देखेंगे सिक्सटीन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव, ये कॉन्सेंट्रेशन है एसिड का रिजल्टेंट mixture में। हमसे क्या पूछा है, what is the ratio of the acid left in the vessel to that of the original quantity. अब ये तो टोटल हमारा क्या आ गया वॉल्यूम, मतलब अगर 25 लीटर या 25 यूनिट हमारा टोटल वॉल्यूम है तो उसमें से 16 लीटर हमारा एसिड है। एग्जैक्टली यही हमारा आंसर हो जाना है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, हमें पता है कि जो वॉल्यूम टोटल नीचे रहता है वो तो कोई चेंज हो नहीं रहा है। आपने 10 से स्टार्ट किया था, एंड भी आपने 10 में ही किया है। ठीक है, तो अगर यहाँ 25 यूनिट दिखा रहा है तो उसका मतलब आपने स्टार्ट भी 25 यूनिट से किया होगा। अब इस 25 यूनिट में से 16 यूनिट आपका एसिड है, तो 16 यूनिट एसिड है, और हमसे पूछा भी यही, जो रेशो है यही पूछा है कि ratio of the acid left in the vessel, तो 16 यूनिट बचा, ओरिजिनल क्वांटिटी अगेन 25, तो 16 इस टू पच्चीस हमारा आंसर हो जाएगा। Question number 12, gold is 19 times as heavy as water and copper is 9 times as heavy as water. In what ratio should these be mixed to get an alloy 15 times as heavy as water? Again यहाँ पे मिक्स की बात हो रही है, दो आपको यहाँ पे टर्मिनल पॉइंट दे दिए, उसका एक रिजल्टेंट दे दिया, तो देखते ही आप पहचान पाएंगे कि इसमें हमें लगाना पड़ेगा Alligation. यहाँ पर हम एक Alligation की लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम उसकी वैल्यूज लिख देते हैं।
तो गोल्ड जो है 19 गुना भारी है पानी से, तो यहाँ पर हम लिखेंगे 19। फिर यहाँ पर कॉपर जो है वो 9 गुना भारी है पानी से, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 9। गोल्ड और कॉपर को मिला के जो आपने एलॉय बनाया वो 15 गुना हैवी है पानी से, 15 हम यहाँ कहीं लिख देंगे। बस अब यहाँ से हम इसका रेशो निकाल लेते हैं, 19 और 15, इस इनके बीच में गैप कितना है, 4 का, तो 4 हम लिख लेंगे इसके वेट पे। 15 और 6 इनके बीच में गैप है 6 का, तो वेट हो जाएगा यहाँ पर 6। इस रेशो को हम सिंप्लीफाई करते हैं, कर सकते हैं 6 और 4 को, तो 6 और 4 को जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो वो हमें देगा थ्री इस टू टू, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो सिंपल सा Alligation का ये क्वेश्चन था। The ratio of copper to zinc in alloy A and B are three is to four and five is to nine. A and B are taken in ratio two is to three and melted to form a new alloy C. What is the ratio of copper to zinc? ऐसा क्वेश्चन हम पिछले वाले क्लास में ऑलरेडी कर चुके हैं, तो इसे अब हम फटाफट करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर जो रेशो है वो है 3 और 4, दूसरे में रेशो है 5 और 9। अब इन्हें हमें मिलाना है किस रेशो में, टू इस टू थ्री। तो जब भी रेशो को हम मर्ज करते हैं तो सबसे पहले यूनिट्स को बराबर करना होता है। यहाँ पर कितनी, कितनी यूनिट्स है, तीन और चार सात। यहाँ पर कितनी यूनिट है, पाँच, पाँच और नौ चौदह। ठीक है, अब हमें पता है कि ये जो टोटल यूनिट्स आ रही है वन इस टू टू का रेशो है, तो इसे वन इस टू वन बनाने के लिए अगर हम इसे इसी लेवल पे अगर मैं सिंप्लीफाई कर दूं तो 1 टाइम्स ये 2 टाइम्स, मतलब ऊपर वाले रेशो में यहाँ पे एक सिंपल सी मैं लाइन अगर एक ड्रॉ कर दूं तो ऊपर वाले रेशो में मुझे 2 से मल्टीप्लाई करना है, नीचे वाले में मुझे 1 से मल्टीप्लाई करना है। इससे क्या होगा कि अब इन दोनों की जो रेशो है वो टोटल क्वांटिटीज जो है वो बराबर हो जाएंगी, लेकिन हमें इक्वल क्वांटिटीज तो मिक्स नहीं करनी है, हमें मिक्स करनी है टू इस टू थ्री के रेशो में। तो इसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे 2, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे 3, अब ये टू इस टू थ्री के रेशो में बन जाएगी। ठीक है, अब इस रेशो को अगर हम सिंप्लीफाई करें, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, यहाँ पर 3 है तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, और यहाँ पर नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। ये हमारा बन गया टोटल, पहले वाले का दूसरे वाले का। अब हमें इसे सिंपली जोड़ देना है, तो यहाँ से 12 और 15 ये हमें देगा 27। यहाँ पर अगर इसमें आप पहले इसको जोड़ें आगे, 6 इसमें अगर जोड़ें तो 33 और 10 जोड़ेंगे तो तिरालीस, फोर्टी थ्री। तो twenty seven is to forty three, option number A हमारा आंसर हो जाएगा। Fresh fruit containing 68% water and dry fruit contains 20% water.
How much dry fruit can be obtained from 100 kg of fresh fruit. Again ऐसा क्वेश्चन हम पहले एक बार देख चुके हैं। इस पे भी जो लॉजिक हम लगाते हैं वो होता है C one V one is equal to C two V two. जो भी इवेपोरेशन वाले क्वेश्चन होते हैं, पल्प वाले क्वेश्चन होते हैं, सब में हम लगाते हैं सी वन वी वन और सी टू वी टू। यहाँ पे भी कंसेप्ट सेम है। फ्रेश फ्रूट है उसमें 68% पानी है। अब ड्राई फ्रूट बनने के लिए क्या होता है, पानी उसमें से इवेपोरेट हो जाता है और उसका जो बचा हुआ हिस्सा, जो सॉलिड है, जो पल्प है, वो रह जाता है, वही बनाता है हमारा ड्राई फ्रूट। तो यहाँ पर हम किसके कॉन्सेंट्रेशन में काम करें, हमें पता है कि पानी यहाँ से इवेपोरेट हो रहा है, तो पानी इवेपोरेट हो रहा है तो हम उसके सॉलिड वाले यानी पल्प पे काम करेंगे। अब हमें पता है कि 68% वाटर है, तो जो बचा हुआ पल्प होगा वो कितना होगा, यहाँ से हमें मिलेगा 32%। 32% कॉन्सेंट्रेशन है पल्प का। इसमें मल्टीप्लाई हम क्या करेंगे, वॉल्यूम को। वॉल्यूम कितना है हमारा इनिशियल ऑब्टेन्ड फ्रॉम 100 केजी, तो ये 100 केजी होगा। ड्राई फ्रूट में जो हमारा कॉन्सेंट्रेशन रहेगा पल्प का वो कितना होगा, वाटर अगर 20% है तो पल्प होगा हमारा 80%। यहाँ से हम निकाल लेंगे सेकंड वाले वॉल्यूम को कि कितना वॉल्यूम हमारा उसका बनेगा। अब इसे सिंप्लीफाई करें, परसेंटेज के साइन को हटा देते हैं, ज़ीरो हटा देते हैं, टू से इसे फाइव टाइम्स कर देते हैं, इसे फोर टाइम्स कर देते हैं, फोर से ये जाएगा एट टाइम्स, तो जो हमारा we to है वो होगा फोर्टी, मतलब फोर्टी के जी। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, simply C one V one C two V two हमें लगाना होता है। यहाँ पे वॉल्यूम की जगह हम इसमें लिख रहे हैं टोटल उसका मास कितना है। Question number fifteen, The ratio of milk and water in a mixture is four is to three. If we add 2 liters of water, the ratio of milk and water becomes eight is to seven. What is the quantity of the final mixture? Again इसमें हम C one V one C two V two लगाएंगे। अब आप देखेंगे यहाँ पे हम जोड़ क्या रहे हैं प्योर कंपोनेंट वाटर को, तो हम किसके कॉन्सेंट्रेशन में काम करेंगे, मिल्क के। फोर इज टू थ्री है तो हमारा कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा मिल्क का, फोर अपॉन सेवन। यहाँ पे हम रेशियो ले लेते हैं वॉल्यूम का V one upon V two, ये हमें बराबर देगा मिल्क के कॉन्सेंट्रेशन से एट इज टू सेवन, तो यहाँ पे बन जाएगा हमारा eight divided by eight plus seven fifteen. Four से ये जाएगा टू टाइम्स, इसे अगर हम सिंप्लीफाई करें तो V one upon V two हमें देगा फोर्टीन डिवाइडेड बाय फिफ्टीन। अब यहाँ आप देख रहे हैं कि एक यूनिट का यहाँ पे गैप आ रहा है, ठीक है, एक यूनिट का यहाँ पे गैप आ रहा है। तो ये हमने क्या किया है, चौदह लीटर जो सॉल्यूशन था उसमें हमने एक लीटर या एक चौदह यूनिट जो हमारा सॉल्यूशन था उसमें हमने एक यूनिट प्योर कंपोनेंट जो कि वाटर है वो मिलाया है। अब हम यहाँ पे लगा देंगे यूनिटरी मेथड। एक करस्पॉन्ड करता है किसको, दो लीटर को। हमें निकालना क्या है, what quantity of the final mixture. तो पंद्रह किसे करस्पॉन्ड करेगा, फिफ्टीन इंटू टू थर्टी।
ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। तो mixture alligation के हमने सारे मेजर टाइप्स अभी तक देख लिए हैं, रिप्लेसमेंट के क्वेश्चन हमने देख लिए हैं, एक से ज़्यादा बार रिप्लेसमेंट होगा तब क्या करेंगे वो भी हमने देख लिया है। C one V one C two V two, ये आपका बिल्कुल एक बैकबोन रहेगा इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। सेकंड, जहां भी आपको alligation के टाइप के दिखे हैं कि दो चीज़ें हैं उनको आपने मिलाया, तो वहां पर आप देख सकते हैं कि क्लियरली alligation हम आराम से लगा सकते हैं। तो ये मेथड्स हैं जो कि इस तरह के क्वेश्चन, क्वेश्चंस को, mixture के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में हमें बहुत हेल्प करती हैं। प्लस हम तेज़ी से इसे कर पाते हैं विदाउट ज़्यादा एक्स वाई जेड या वेरिएबल्स में गए हुए। तो इस मेथड को आप सीखिए, इसमें आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही हो वो आप डाउट सेशन में आके मुझसे पूछ लीजिए। क्विज ऑलरेडी अपलोडेड है, आप Website पे जाके उस क्विज को दीजिए, उसमें जो, जो भी आपको प्रॉब्लम आए क्वेश्चंस में वो सब आप सेशन में आके फिर पूछ लीजिएगा। तो mixture and solution, mixture और alligation का जो हमारा टॉपिक है उसे हम दो यूनिट में आप खत्म करते हैं। अगला हम शुरू करेंगे पार्टनरशिप से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।